सभी प्यारे व्यूअर्स का वेलकम है इस वीक के Vocabulary कैप्सूल में। मैं हूं आपका होस्ट अमन बहल, एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूं और इस Vocabulary कैप्सूल के जरिए मैं आपको बताता हूं कॉमन सी प्रॉब्लम का सोल्यूशन। प्रॉब्लम क्या है पहले सुन लो आराम से। याद नहीं होती है सर Vocabulary, एक बार पढ़ा समझ में आ गया, लेकिन जब अप्लाई करना हुआ तब समझ में नहीं आया कि करना क्या है। अब ये प्रॉब्लम आपकी नहीं है, सारे जहान की है, मेरी भी है, लेकिन इस प्रॉब्लम का एक सिंपल सा सोल्यूशन है। क्या सोल्यूशन है, ध्यान से सुनना। पाँच से छः रिवीजन चाहिए होते हैं एक वर्ड को। आपने एक वर्ड सीखा ना, डी ओ डी डॉग, जब आपने इस वर्ड को पहली बार दिमाग में बिठाया था उससे पहले कम से कम छः बार ये वर्ड आपको किसी ने बताया होगा, कम से कम बता रहा हूँ छः बार। तो इसका मतलब क्या है, हर वर्ड को छः रिवीजन चाहिए आपके दिमाग में बैठने के लिए। और ये रिवीजन ऐसा नहीं है आपने एक ही दिन में कर डाले, उस वर्ड को आपको छः महीने के अंदर छः रिवीजन देने हैं, है ना, एटलीस्ट चार पाँच महीने डालने हैं। अब इस session के जरिए मैं आपको एडवांस्ड quizzes, ध्यान रखना एडवांस्ड quizzes के जरिए Vocabulary आपने जो सीखी है रिवाइज करवा रहा हूँ। एडिटोरियल क्लासेस में रेगुलर रहो, शाम को पाँच बजे आती है और यहाँ पे आकर के वीक में एक बार सारे वर्ड्स को रिवाइज करो। तो शुरू कर लें, क्वेश्चन नंबर उन्नीस से शुरू कर रहा हूँ। अठारह क्वेश्चन की पहले दो जो है ना वीडियोज़ आ चुकी हैं, पिछली वीडियोज़ को आप जाकर के देख सकते हैं, यहाँ डाल दूंगा, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन है भाई, एक पर्सन, वन वर्ड है, एक पर्सन जिसके पास एक्सेस है एक्स्ट्रा सेंसरी पावर्स का। एक पर्सन जिसके पास एक्स्ट्रा सेंसरी मतलब समझ गए ना, सिक्स सेंस है जिसके पास, उसको क्या बोलेंगे वन वर्ड में। चलो आराम से वीडियो पॉज कर लेना। देखो चारों ही एक दूसरे के सिनोनिम है, ठीक है। और इस class का यही मकसद है कैसे सिनोनिम्स के बीच में डिफरेंस किया जाए। विजनरी का मतलब है जिसके पास विजन हो आगे के देखने की। फॉर्चून टेलर वो है जो आपका फॉर्चून बता दे, जो आपका भविष्य बता दे, ज्योतिष को बोलते हैं फॉर्चून टेलर। ओरेकल भी वही होता है फॉर्चून टेलर, जो भविष्य बता देता है। और क्लेयरवॉयंट भी यही होता है, भविष्य को बताने वाला। चारों कुल मिलाकर के आपके फ्यूचर से रिलेटेड है, लेकिन इनके बीच में डिफरेंस है, ध्यान से समझना। विजनरी का मतलब है एक ऐसा पर्सन जो आगे का देख पाए, जिसके पास विजन हो। ये भविष्य की बात नहीं करता, ये यूँ सोचता है कि आने वाले टाइम में मेरा व्यापार कैसे आगे बढ़ेगा, आने वाले टाइम में इस इंडस्ट्री में क्या होने वाला है, लोगों की भलाई के बारे में सोचता है, विजन रखता है एक चीज़ के बारे में, आने वाले टाइम में क्या होने वाला है। ये आपके भविष्य की बात नहीं करेगा कि आपकी नौकरी लगेगी नहीं लगेगी, इसको उससे मतलब नहीं है, इसको मतलब है देश और समाज से, या अपने आप से मतलब है। ये फॉर्चून टेलर और ओरेकल वही है जिनके पास आप जाते हो, सौ सौ पचास पचास रुपये चढ़ा के आते हो और पूछ के आते हो हमारी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी। अब देखो ये क्लेयरवॉयंट, ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ये भी वही है पैसे लेने वाला, लेकिन क्लेयरवॉयंट वो पर्सन होता है जो भविष्य नहीं पास्ट को भी देख पाए। जैसे कुछ लोग आपने सुने होंगे, आपके मरे हुए दादा से बात करवा देंगे आपकी, है ना, आप जाओगे दादाजी से बात करवा देंगे। ये ऐसा पर्सन होता है जिसके पास एक्स्ट्रा सेंसरी पावर्स हैं। ये कहता है कि मैं वो चीज़ देख सकता हूँ जो तुम नहीं देख सकते, मैं उस चीज़ को सुन सकता हूँ जो तुम नहीं सुन सकते, मैं उस आत्मा से बात कर सकता हूँ जिससे तुम बात नहीं कर सकते। और ज़रूरी नहीं एक ऐसा ही पर्सन हो, क्लेयरवॉयंट आप भी हो सकते हो। अगर आप यूँ बोल दो कि मेरी सिक्स सेंस बहुत अच्छी है, मुझे पता लग जाता है क्या होने वाला आने वाले टाइम में, मुझे महसूस हो जाता है। अगर कोई सरकार ऐसी है जिसने तीसरी वेव आने से पहले ही अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर रैंप अप कर लिया, आपको ऐसा जो मतलब सेंटेंस मिला कि सरकार ने तीसरी वेव आने से पहले अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड कर लिया, तो उस उस सरकार के लिए आप वन वर्ड यूज़ करेंगे क्लोज टेस्ट में क्लियरवॉयंट। समझ गए ना? आगे की अनुभूति करने वाला, अपने सेंसेस से आगे बढ़ करके ज्ञान को प्राप्त करने वाला कहलाता है क्लियरवॉयंट। ओरेकल वो है जो भविष्यवाणी करे, ये भी वही आदमी है। विजनरी होता है जो विजन रखता है, आगे के बारे में सोचना जानता है, है ना। इसका किसी के पर्सनल भविष्यवाणी से कोई कनेक्शन नहीं है विजनरी का, समझे? देखो वर्ड्स यही हैं, एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, है ना, पर आपस में सिनोनिम होने के बावजूद इनके बीच में डिफरेंस होता है। इसका वन वर्ड का आंसर है डी, क्लियरवॉयंट। चलो आगे बढ़ते हैं। आ, मैंने एक चीज़ भी की थी आपको पिछले वीक में बताया था, जैसे आप इस वीडियो के अभी कमेंट्स में जाओगे तो आपको नोट्स मिल जाएंगे। नोट्स में जैसे आपने ये वाला क्वेश्चन उठाया सोलह नंबर, अब आपने सोचा भाई इसका आंसर क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहा, तो आप लिंक पे क्लिक करोगे ना तो वो वीडियो खुल जाएगी जहाँ पे सोलह नंबर क्वेश्चन मैंने पढ़ाया हुआ है। तो आप इनके नोट्स को डाउनलोड कर लेना और जिस क्वेश्चन पे आपको दिक्कत हो वीडियो को चला करके आराम से लिंक से देख लेना। सेशन को लाइक करके शेयर कर देना, प्यार मिलना चाहिए आपका। बहुत टाइम निकाल करके इन वर्ड्स को मैं खुद बनाता हूँ, है ना। चलो आ, देखो ये आजकल के पीओ के क्वेश्चन आ रहे हैं, पीओ वाले पेपर में बहुत एडवांस क्वेश्चन है। क्या बोलता है आपको? कह रहे चार वर्ड्स दिए हैं मैंने आपको, ये चारों वर्ड्स ऑलमोस्ट एक दूसरे के सिनोनिम्स भी हैं। आपको ये बताना है इनमें से कौन सा वर्ड है जो स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों में सेट बैठ जाए। एक ही वर्ड दोनों जगह सेट बैठे, एक जगह सेट बैठेगा तो वो आपका आंसर नहीं है। चलो, Lakshadweep is to become an dash tourist destination in the years to come. Lakshadweep बनने वाला है, is to become, is to M to R to आप जानते हो, कुछ होने वाला होता है फ्यूचर में तब यूज करते हैं ना, बीच में गोइंग लगा दो तो आपको समझ में आ जाएगा। Lakshadweep is going to become an, A या एन दोनों लगा लेना, ठीक है, ए या एन, इमरजेंसी, इमरजेंट, अपीयरिंग या emerging tourist destination in the years to come. तो आने वाले टाइम में एक उभरती हुई टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनने वाला है लक्षद्वीप नाम का ये टापू। अगला देखो, the scheme is aimed at enabling the poor for having access to emerging, appearing, emergent या इमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट्स। तो स्कीम जो है वो एम्ड एट है, उसका एक ही मकसद है कि इनेबल करें, ताकत दें गरीब लोगों को, द पुअर को, common plural noun the poor, और क्या ताकत दें, एक्सेस रखने की, उपलब्धता होने की उनके पास मेडिकल ट्रीटमेंट्स की, जो इस टाइप की होंगी, चारों में से एक वर्ड। अब देखो अपने पास ऑप्शंस क्या हैं, अपीयरिंग, इमर्जिंग, इमरजेंसी और इमरजेंट। चारों वर्ड्स को नज़र मारते हैं। देखिए अपीयरिंग का मतलब है जो अपीयर हो रहा हो, उभर करके आ रहा हो। इमर्जिंग भी अपीयरिंग का एक सिनोनिम है, दोनों एक ही बात को बताते हैं, किसी के उभर करके आ रहे होने की। इनका एक और सिनोनिम है मटीरियलाइजिंग।
ठीक है, मटेरियलाइजिंग। तो ये तीनों एक ही बात है, जो चीज़ उभर करके आ रही हो। अब देखो यहाँ पे दो वर्ड्स हो रहे हैं, इमरजेंसी और इमरजेंट। इमरजेंसी आप जानते हो, जो अचानक से हो, बहुत जो है इमरजेंसी जानते हो ना, कोई इमरजेंसी हो जाती है अपने को, तो जो बहुत अचानक से हो, सडन हो, अनएक्सपेक्टेड हो, वो होती है इमरजेंसी। अब देखो इस वर्ड को ध्यान से, इमरजेंट। इमरजेंट जो वर्ड है ना, इमरजेंट, ये एक ऐसा एडजेक्टिव है, ये इमरजेंसी और इमर्जिंग इन दोनों का सिनोनिम है, इन दोनों का जो है मिक्सचर है। हर वो चीज़ इमरजेंट है जो उभर करके आ रही हो, और हर वो चीज़ इमरजेंट है जो इमरजेंसी हो। इमरजेंट वर्ड के दोनों ही मीनिंग है, इमरजेंसी को भी इमरजेंट बोलते हैं और इमर्ज होने वाली किसी चीज़ को भी इमरजेंट बोलते हैं। तो वास्तव में आप देखोगे तो ये सी वाला वर्ड जो है ना, दोनों जगह सेट बैठ जाएगा। अब मैं बिठा करके दिखाता हूँ। लक्षद्वीप बनने वाला है एक उभरती हुई, इमर्ज करती हुई या इमरजेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन, और ये स्कीम जो है इनेबल करेगी गरीब लोगों को ताकि उनको उपलब्धता मिले इमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट्स की या इमरजेंट मेडिकल ट्रीटमेंट्स की। तो यहाँ पे फर्स्ट के अंदर जो है, फर्स्ट के अंदर जो है इमर्जिंग, उसके हिसाब से इमरजेंट आएगा। सेकंड वाले के अंदर इमरजेंसी, उसके हिसाब से इमरजेंट आएगा। ये वर्ड दोनों का ही सिनोनिम है, ए और डी का। बढ़े आगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, इसमें आपको एक से ज़्यादा मीनिंग रखने वाले वर्ड जो होते हैं ना, उनका ध्यान रखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, अपने साथ साथ में ट्राई करते जाओ भाई। बॉनमी, इसको कुछ लोग बोलते हैं बॉन होमी, आपको इवन टीचर्स भी मिल जाएंगे बॉन होमी। बॉन होमी ना बोले, इसको बोलते हैं बॉनमी। बॉनमी है ना, एच साइलेंट समझ लो। तो बॉनमी को इनमें से चारों में से कौन सा फ्रेज जो है इसका मीनिंग बताता है आपको बॉनमी का। चलो आराम से पॉज कर लेना ना, जल्दबाजी मत करना। बॉनमी का मतलब होता है खुश मिजाजी, खुश मिजाजी, ठीक है, खुश मिजाजी। अब ये चारों फ्रेज देख लो, ये कौन से खुश मिजाजी को बताते हैं। Ability to counter balance something, किसी चीज़ की भरपाई करने का एबिलिटी। काउंटर बैलेंस क्या होता है, समझ गए ना मेरी बात को। काउंटर बैलेंस कर रहे हो, किसी चीज़ के सामने बैलेंस कर रहे हो। इधर एक किलो रखा हुआ है तराजू के, दूसरी तरफ भी आपने एक किलो रखा तो काउंटर बैलेंस हो गया, दोनों की भरपाई हो गई आपस के अंदर, है ना, किसी को बैलेंस कर दिया आपने। एबिलिटी टू काउंटर बैलेंस को करते हैं हम वर्ब फॉर्म में ऑफसेट करना, ठीक है, ये ऑफसेट वर्ब का सिनोनिम है काउंटर बैलेंस करना, ठीक है। अब देखो, to make someone involve with force, किसी को जबरदस्ती जबरन इन्वॉल्व करवाना, इसके लिए हमारे पास एक फ्रेजल वर्ब है रोप इन। इसका बोनोमी से कोई कनेक्शन नहीं है। किसी को जबरदस्ती जब आप इन्वॉल्व करवाते हो किसी काम में, तब आप फ्रेजल वर्ब लगाते हो उसके लिए रोप इन, है ना, रोप इन। तीसरा देख लो, a friendly and pleasant disposition. Disposition का मतलब होता है मिजाज या मूड, तो फ्रेंडली और प्लेजेंट मूड के लिए ही वर्ड है हमारे पास बोनोमी। सी आपका आंसर है। डी देख लो, एन अनएक्सपेक्टेड और इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस। इसके लिए हमारे पास बहुत सारे वर्ड्स हैं। किसी चीज़ के इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस के लिए ऐसे कॉन्सिक्वेंस जो एक्सपेक्टेड भी नहीं है और जो बहुत आगे चल के हैं, हमारे पास वर्ड्स हैं। पहला है रेमिफिकेशन, दूसरा है फॉल आउट, ठीक है, फॉल आउट्स या फॉल आउट। एक और वर्ड है इसके लिए, स्पिल ओवर। स्पिल ओवर, ये तीनों ही वर्ड हमने किए हुए हैं वोकैब में शायद। फॉल आउट मतलब आगे आने वाले परिणाम, दुष्परिणाम जो हमें पता नहीं है अभी। रेमिफिकेशन भी वही है और स्पिल ओवर इफेक्ट भी वही है जो आगे आने टाइम में आएंगे, आने वाले टाइम में हमें देखने को मिलेंगे। सी आपका आंसर हो गया। चलो आ जाओ आगे। अब कुछ लोग यूँ सोच रहे होंगे सर ये वर्ड्स तो हमने सीखे ही नहीं, कब करवा दिया आपने। रोज़ शाम को चार से पाँच बजे के बीच में एडिटोरियल class आती है, उसमें मैं आपको ये सारे वर्ड जो है ना पाँच पाँच करके याद करवाता हूँ रोज़। तो महीने में पच्चीस class आएंगी तो पच्चीस पाँचा एक सौ पच्चीस नए वर्ड्स डिटेल में सीखोगे। और सैटरडे संडे को आपको दोनों में से एक दिन इसका मिल जाएगा quiz. सारे वर्ड्स को मैं अच्छे अच्छे जो है quiz बना करके रिवाइज करवा दूंगा। तो आप रोज़ class में रेगुलर रहें, दो तीन महीनों में vocabulary की प्रॉब्लम मेरे हिसाब से दूर हो जाएगी, है ना। चलो, the runner was stripped off, deprived of, deprived of या stripped off his Olympic hundred metres gold medal after testing positive for steroids. Runner को इन चारों में से क्या किया गया उसके ओलंपिक मेडल से, जो मेडल था सौ मीटर की रेस का, जब वो टेस्ट हो गया पॉजिटिव, जब उसमें पॉजिटिव पाया गया स्टेरॉइड्स के लिए, स्टेरॉइड उसकी बॉडी में मिले। चारों ही सिनोनिम है, ध्यान से समझना, पहले कोशिश कर लो फिर बता देता हूँ मैं। चलो देखो, क्लोज आंसर्स हैं स्ट्रिप ऑफ और डिप्राइव ऑफ। इनके बाद में कभी भी ओ डबल एफ नहीं आता। स्ट्रिप के बाद में आता है वो मैं बता देता हूँ, उसका अलग मीनिंग है। डिप्राइड के बाद में ऑफ नहीं आएगा, ठीक है। स्ट्रिप ओ डबल एफ ये अलग ही चीज़ है, बाद में बताऊंगा। अब देखो strip off of deprive of का मतलब क्या होता है। स्ट्रिप ऑफ का मतलब होता है छीन लेना और डिप्राइव ऑफ का मतलब होता है वंचित करना। हिंदी में बता रहा हूँ, वंचित करना। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है भाई, मैंने छीन लिया तो वंचित भी कर दिया। ध्यान देने की बात यह है, स्ट्रिप ऑफ में पहली तो होगी पनिशमेंट, पनिशमेंट, और दूसरा स्ट्रिप ऑफ के अंदर क्या होगा, किसी चीज़ को जब किसी के इंसान के पास होती है, जब ले लेते हैं ना, तब स्ट्रिप ऑफ को यूज़ करते हैं। मान लो वो चीज़ आपके हाथ में ही नहीं है, आपके पास है ही नहीं, तो मैं आपको स्ट्रिप ऑफ कैसे करूँगा, आपसे छीनूंगा कैसे, पहले दूंगा तभी छीनूंगा ना। तो स्ट्रिप ऑफ की एक निशानी क्या है, या तो उसमें पनिशमेंट होगी, दूसरा उसमें किसी चीज़ को किसी आदमी के पास होगी उसको छीना जाएगा। डिप्राइव में क्या होता है, मैंने आपसे आपको एजुकेशन लेनी है, स्कूल तक नहीं जाने दिया, मैंने आपको एजुकेशन से डिप्राइव कर दिया। आपको खाना खाना है, मैंने आपको रेस्टोरेंट तक नहीं जाने दिया, आपको खाना खाने से डिप्राइव कर दिया। समझ गए ना। आपको आपके अभिव्यक्ति के अधिकार से डिप्राइव कर दिया, वो अधिकार आप तक पहुंचा ही नहीं कभी, है ना। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है, डिप्राइव इन चीज़ों के लिए डिप्राइव करते हो जो चीज़ें आपके पास ऑलरेडी नहीं है, है ना, वंचित करते हो। तो अब देखो इस रनर को स्टेरॉइड मिलने के बाद क्या करोगे भाई, ये मेडल तो इसको पहले दे ही दोगे ना, बाद में एक साल के बाद, दो साल के बाद आपने इसको पकड़ा और पकड़ा पकड़ने में पाया कि इसके पास स्टेरॉइड्स हैं, तो आपने क्या किया, इसको स्ट्रिप ऑफ कर दिया, ठीक है ना, इससे छीन लिया इसके मेडल को देने के बाद। डिप्राइव ऑफ करने का मतलब ये होता आपने इसको कभी मेडल दिया ही नहीं, पहले मना बोल दिया कि नहीं देंगे, ठीक है ना। स्ट्रिप ऑफ ज़्यादा बेटर रहेगा ऐसी कंडीशन में, पनिशमेंट का सेंस भी आ रहा है इसमें।
इन दोनों में फ़र्क समझ गए? अब देखो डिप्राइव ऑफ का एक सिनोनिम है डिवॉइड ऑफ, और एक सिनोनिम है इसका बिरीव। साफ साफ लिख दूं, बिरीव, डिवॉइड और डिप्राइव एक दूसरे के सिनोनिम है। स्ट्रिप से इनका ज़्यादा कोई कनेक्शन दोनों का तीनों का नहीं है, ठीक है। स्ट्रिप में ले लिया जाता है, इसमें वंचित किया जाता है। अब ये स्ट्रिप के बाद में देखो, डिप्राइव के बाद में कभी ओ डबल एफ नहीं आता, ये ओ एफ वाला होता है, और स्ट्रिप के बाद में भी ओ डबल एफ नहीं आता। कभी कभी आपको देखा हुआ मिलेगा स्ट्रिप ऑफ, इसका मतलब होता है कपड़े उतारना। Before plunging into the pool he stripped off his clothes. Pool में प्लंज करने से पहले, पूल में गोता लगाने से पहले उसने अपने कपड़े उतार दिए। अब यहाँ पे किसी को पनिशमेंट नहीं मिल रही, किसी से कुछ छीना नहीं जा रहा है, आदमी ने खुद अपने कपड़े उतारे हैं पूल में कूदने से पहले। तो वो स्ट्रिप ओ डबल एफ देखो तो समझ लेना किसी के कपड़े उतर रहे हैं, कोई चीज़ और जो है दूसरी का कनेक्शन नहीं है उससे। अंदर की बारीकियाँ बता रहा हूँ, चलो आगे बढ़ो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपके पास चार ऑप्शंस हैं, इन चारों में से एक ही ऐसा है जो फर्स्ट में, सेकंड में और थर्ड में, तीनों में सेट बैठेगा। पीओ लेवल का क्वेश्चन है बैंकिंग का, सब लोग ट्राई करो इसको, और जो एसएससी वाले कर दो तो बहुत भी अच्छी बात है। चलो आ, पहले सेंटेंस पढ़ लेते हैं। He dash that he would be selected for the job. उसने ऐसा किया कि वो जॉब के लिए सिलेक्टेड होगा। उसने कैलकुलेट किया, कंसीडर किया, बिलीव किया, रेकन किया। अब दूसरा देख लो, the cost of the project was dash to be पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर्स। जो कॉस्ट थी प्रोजेक्ट की वो ऐसी होती थी पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर्स। कैलकुलेट हुई थी, कंसीडर हुई थी, बिलीव हुई थी या रेकन हुई थी। अब तीसरा देख लो, we should have dash with being stuck in the traffic. हमें इस चीज़ से डैश विद करना चाहिए था, और वो चीज़ है ट्रैफिक में स्टक होने की, जाम में, ट्रैफिक जाम में फंस जाने की। देखो वर्ड बहुत खूबसूरत है इधर, तीनों मीनिंग रखेगा, फर्स्ट में अलग मीनिंग है, सेकंड में अलग है, थर्ड में अलग है, और वो वर्ड है रेकन। रेकन के तीन मीनिंग होते हैं। पहला मीनिंग है कैलकुलेट करना, दूसरा मीनिंग है अज्यूम करना, बिलीव करना, और तीसरा मीनिंग है किसी किसी चीज़ को कंसीडर करना, टेक इनटू अकाउंट करना, किसी चीज़ को अपने सोच में लेना, है ना, टेक इनटू अकाउंट करना, किसी चीज़ को ख्यालों में रखना। रैकन वर्ड के तीन मीनिंग है। पहला मीनिंग है कैलकुलेट करना, दूसरा मीनिंग है बिलीव करना, अज्यूम करना, और तीसरा मीनिंग है किसी चीज़ को टेक इनटू अकाउंट करना। अब देखो ये तीनों ही मीनिंग यहाँ बैठेंगे और रैकन वर्ड से बैठेंगे। ही रैकन्ड, उसने ऐसा रैकन किया, उसने ऐसा बिलीव किया, उसका ऐसा मानना था कि उसको जॉब मिलेगी, he would be selected for the job. बैठ गया सेट। अब यहाँ देखो, cost of the project was reckoned, जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट थी वो कैलकुलेटेड थी पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर्स, है ना, हमने कैलकुलेट करके निकाली थी पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर्स। ये हो गया दूसरा वाला मीनिंग। और देखो we should have reckoned with, हमें रेकन विद करना चाहिए था, हमें कंसीडर करना चाहिए था ट्रैफिक में स्टक होने की संभावना को।
हम घर से निकले और सोच के निकले नहीं कि ट्रैफिक मिलेगा, तो इस संभावना को भी हमें कंसीडर करना था या रेकन विद करना था। समझ गए ना? सी आपका आंसर है, तीनों ही मीनिंग को यहाँ पे रखेगा। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वीडियो पे लाइक्स और शेयर्स रुकने मत देना मेरे भाई, आपका प्यार मिलता रहेगा। इन वीडियोस को दो नहीं बल्कि वीक में तीन बार भी लाने को मैं रेडी हूँ। सिर्फ एंथुजियाज्म मेरा होना चाहिए, मोटिवेशन होना चाहिए। मोटिवेशन और किससे आएगा? आपके लाइक्स और शेयर से। रुकने मत देना। डिलेमा वर्ड का सबसे क्लोजेस्ट मीनिंग निकालना है आपको डिलेमा का। 90% लोग इस क्वेश्चन को गलत करेंगे। डिलेमा वर्ड का क्लोजेस्ट मीनिंग निकालना है A B C D E में से। चलो आराम से अपना टाइम ले लो, डिक्शनरी में टाइप करो अभी जाकर के डिलेमा। डिलेमा का सिनोनिम निकलेगा क्वांड्री, क्वांड्री को टाइप करना, सिनोनिम निकलेगा प्रेडिकामेंट, प्रेडिकामेंट को टाइप करना, सिनोनिम निकलेगा क्वाकमायर, क्वाकमायर को टाइप करना, सिनोनिम निकलेगा प्लाइट, प्लाइट को टाइप करना, सिनोनिम निकलेगा डायर स्ट्रेट्स। तो ये चक्कर क्या है, ध्यान से समझो। इंग्लिश में क्या होता है, जैसे एक वर्ड है उसके दो मीनिंग है, मीनिंग ए और मीनिंग बी, ठीक है। अब मीनिंग ए जो है इसका सिनोनिम हो गया सी और मीनिंग बी जो है इसका सिनोनिम हो गया डी। अब कहने को तो ये वर्ड एक है ना, इसका सिनोनिम सी भी है और इसका सिनोनिम डी भी है, लेकिन टेक्निकली सी और डी आपस में एक दूसरे के सिनोनिम नहीं है। समझे मेरी बात को? एक जो है ये सी के बराबर है और एक जो है वो डी के बराबर भी है, लेकिन सी और डी आपस में बराबर नहीं है। यही गलती होती है सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के अंदर। अब देखो वही गलती यहाँ होगी। डिलेमा का मतलब होता है धर्म संकट। क्या होता है भाई? धर्म संकट। और क्वांड्री का मतलब होता है धर्म संकट, ठीक है। डिलेमा और क्वांड्री एक दूसरे के सिनोनिम है धर्म संकट के। जब आपके पास कोई चॉइस ही ना, आपको समझ ही ना आ रहा हो, एक तरफ कुआं एक तरफ खाई, है ना, एक तरफ भाई एक तरफ पिता, एक तरफ माता एक तरफ बहनें, समझ गए ना मेरी बात को? आपको ऑप्शन ही नहीं समझ आ रहा किसको बचाऊं किसको मरवाऊं, इसको कहते हैं डिलेमा या क्वांड्री। अब देखो क्वांड्री के और भी सिनोनिम्स हैं। क्वांड्री का दूसरा सिनोनिम है डिफिकल्ट सिचुएशन। डिफिकल्ट सिचुएशन। अब डिफिकल्ट सिचुएशन जैसे इसका सिनोनिम निकलेगा ना क्वांड्री का, ये चारों ही वर्ड्स डिफिकल्ट सिचुएशन के सिनोनिम है। प्रेडिकामेंट, डायर स्ट्रेट्स, क्वैगमायर और प्लाइट, चारों ही मुश्किल हालात को बताते हैं, क्वांड्री के सिनोनिम है। लेकिन डिलेमा से इनका कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, धर्म संकट से इनका कोई डायरेक्ट जो है कनेक्शन नहीं है, समझ गए ना। तो डिलेमा और क्वांड्री एक दूसरे के सिनोनिम है और ये बाकी के जो चारों हैं ना, ये क्वांड्री के डायरेक्ट सिनोनिम है, डिलेमा से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं रखते। बढ़े आगे, चलो आ, ये लास्ट है या सेकंड लास्ट है, चेक कर लूँ मैं? चलो लास्ट क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट है। ओड वन आउट को बाहर निकालना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। आपको ये पांचों ही सिनोनिम मैंने दिए हैं, पांचों का मीनिंग निकालो पहले, किसमें क्या मीनिंग निकलता है, और फिर मेरे को बताओ इनमें से कौन सा ऐसा है जो अलग है अपने मीनिंग के अंदर बाकी चार से।
चलो, एक वर्ड होता है इंटेंसिफाई, ठीक है, कहानी सुनते जाओ। इंटेंसिफाई का मतलब होता है इंटेंसिटी को ऊपर लाना। इसका उल्टा क्या है? डी इंटेंसिफाई, किसी चीज़ की इंटेंसिटी को नीचे लाना। अब डी इंटेंसिफाई के दो मीनिंग हो सकते हैं, आप किसी की इंटेंसिटी को नीचे लाओ या आप खुद की इंटेंसिटी को नीचे लाओ। समझे मेरी बात को? आप किसी को नीचे ला रहे हो इंटेंसिटी को या आपकी खुद की इंटेंसिटी नीचे हो रही है, दोनों अलग बातें हैं। किसी को मारना और मरना अलग बातें हैं। मारने के लिए वर्ड यूज होता है किल और मरने के लिए वर्ड यूज होता है डाई। अब आप बोलोगे सर मौत तो दोनों में हुई, अरे ये मारने के लिए ये मरने के लिए, दोनों वर्ड्स अलग हैं। वैसे ही डी इंटेंसिफाई आप खुद को कर रहे हो या सामने वाले को कर रहे हो, ये दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं। अब ध्यान से देखो, taper off, subside, wane away और पीटर आउट, इन चारों का मीनिंग, मीनिंग क्या होता है? अपने आप को डी इंटेंसिफाई करना, अपनी खुद की इंटेंसिटी को कम करना। जैसे कोई लहर है, इतनी ऊपर आई सुनामी, फिर उसको आपने दो दिन दो घंटे बाद देखा वो इतनी सी रह गई। अब ये लहर जो है ना सबसाइड हो गई, टेपर ऑफ हो गई, when away हो गई, पीटर आउट हो गई। जैसे बाजार में महंगाई है पंद्रह परसेंट, आपने दो साल बाद चेक किया महंगाई निकली छः पॉइंट छः परसेंट, तो आप कहोगे महंगाई जो है टेपर ऑफ हो गई, सबसाइड हो गई, when away हो गई, पीटर आउट हो गई, मतलब महंगाई कम हो गई, किसी को कम नहीं किया इसने। अब इस वर्ड को देखो, डिमिनिश को, डिमिनिश के दोनों ही मीनिंग है, कम करना और कम होना। डिमिनिश इन चारों का सिनोनिम है, लेकिन डिमिनिश का ये मीनिंग भी होता है किसी की इंटेंसिटी को कम करना। मैं अगर आपसे ऐसा बोलूं द इन्फ्लेशन हैज डिमिनिश्ड, इसका मतलब पता क्या है? इन्फ्लेशन कम हो गया है, किसी को कम नहीं किया। लेकिन इस सेंटेंस को देखो, the inflation has diminished the GDP growth, inflation ने कम कर दिया जीडीपी की ग्रोथ को। तो ये कम करने और कम होने का दोनों का ही वर्ड जो है ये बताता है, समझ गए ना। तो इन चारों से इसका थोड़ा सा डिफरेंट जो है मीनिंग है, ये एक एडिशनल मीनिंग भी रखता है इन चारों के अलावा। ये चारों किसी को कम करने का मीनिंग नहीं रखते, लेकिन डिमिनिश वर्ड है ना, इसमें एबिलिटी है किसी को कम करने की। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा इनके बीच का स्लाइट डिफरेंस इस वर्ड का। लास्ट क्वेश्चन है आज का, आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। डिसर्निबल, डिसर्निबल, डिसर्निबल वर्ड से इन चारों में से कौन सा वर्ड कनेक्टेड नहीं है। लास्ट क्वेश्चन को मैं करवाऊंगा आपको नेक्स्ट class के अंदर, पॉसिबली आपको मिल जाएगी संडे को, है ना, संडे को पॉसिबली ऐसी class में फिर लेके आऊँगा। हाँ, एक और चीज़ बताना मुझे, class की टाइमिंग कितनी रखी जाए, ड्यूरेशन कितनी रखी जाए। वैसे तो तीस मिनट मुझे लगता है बहुत होते हैं, पर मेरी कोशिश ये है कि अगर आप रिवीजन ही कर रहे हो तो ढंग से करो, चालीस पचास मिनट की class भी हो जिसमें आपके बहुत सारे वर्ड्स रिवाइज हों। तो आप ही मुझे बताओ आइडियल ड्यूरेशन को क्या रखें, तीस मिनट, चालीस मिनट या पचास मिनट। पिछले आ, class के मैंने कुछ क्वेश्चन थे जो छोड़े थे, उनको मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। सत्रह नंबर क्वेश्चन था, ये मैंने पिछले class में पूछा था, अब मैं इसको फटाफट आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। The odour of the dead bodies smelled really awful in the area, indicating that the putrefaction had already dash. जो ऑर्डर थी, जो दुर्गंध थी डेड बॉडीज़ की, लाशों की, वो स्मेल कर रही थी बहुत ख़राब, बहुत ऑफुल उस एरिया के अंदर, इंडिकेट करते हुए कि जो पुट्रिफिकेशन है, जो सड़ने का काम है, पुट्रिफिकेशन मतलब किसी चीज़ का सड़ जाना, किसी चीज़ का डिबेस होना, है ना, किसी चीज़ का रुइन होना, सड़ जाना। तो जो पुट्रिफिकेशन का काम है वो ऑलरेडी शुरू हो चुका था। अब इन चारों में से किसको लगाया जाए भाई? सेट आउट होना भी शुरू होना होता है, स्टार्ट होना होता है। सेट इन का मतलब भी स्टार्ट होना होता है। सेट अप का मतलब होता है इस्टेब्लिश करना, है ना, बिजनेस को सेटअप कर रहे हैं हम। सेट ऑफ का मतलब भी होता है स्टार्ट होना। चार में से तीन वर्ड स्टार्ट होने को बता रहे हैं, ठीक है। देखो सेट आउट में स्टार्ट करते हो एक जर्नी को, और जिसमें एक टारगेट हो, ठीक है, जर्नी भी हो और एक मंजिल भी हो, उसको बोलते हैं सेट आउट करना। दिल्ली के लिए निकले हो ना तो सेट आउट है जर्नी फॉर दिल्ली कर रहे हो आप। माउंट एवरेस्ट को चढ़ने वाले हो तो you are setting out for climbing the Mount Everest, climbing Mount Everest, समझ गए ना। तो सेट आउट में एक जर्नी होगी और एक टारगेट होगा, ऐसे सेट आउट को यूज ना करें। सेट ऑफ का मतलब होता है शुरू करना, लेकिन किसी अनकंट्रोल्ड, अ, जो है एक्टिविटी को, जैसे एक अलार्म को सेट ऑफ होना, अलार्म शुरू हो गया, बंद करना पड़ेगा, अपने आप बंद नहीं होगा। जैसे बॉम्ब का सेटअप होना, बॉम्ब फटना शुरू हो गया तो वो फटेगा ही फटेगा, अब उसको कोई रोक नहीं सकता, समझ गए ना। तो सेट ऑफ में एक अनकंट्रोल्ड मोशन जो है ना वो शुरू होता है, अलार्म और बॉम्ब्स के साथ में यूज होता है सेट ऑफ। सेट इन का मतलब होता है किसी अनप्लेजेंट घटना का शुरू होना, जैसे खराब मौसम, खराब मौसम, बरसात, रेन्स, जैसे महामारी, पेंडेमिक, जैसे इन्फेक्शन और जैसे पोट्रीफिकेशन, समझ गए ना। खराब चीज़ों की शुरुआत जब होती है, बहुत भयानक सर्दियाँ, बहुत तेज़ बारिश, बहुत बड़ी महामारी, बहुत बड़ा इन्फेक्शन, बहुत बड़ी एपिडेमिक, पेंडेमिक, है ना, पुट्रीफिकेशन, तब आप यूज़ करोगे सेट इन। तो शुरू तो होता है भाई, सभी शुरू ही करने वाले हैं, लेकिन सब अपना अपने हिसाब से शुरू करेंगे। बी आपका आंसर है इस केस में पुट्रीफिकेशन के हिसाब से। अब चलो, यही सबकी प्रॉब्लम यही है सर, क्लोज टेस्ट में बहुत क्लोज हैं सारे के सारे। अरे उसका नाम ही क्लोज टेस्ट है, इसीलिए क्लोज टेस्ट है क्योंकि सब कुछ क्लोज है, है ना। तो आपको क्या है, मीनिंग के बीच का डिफरेंस निकालना पड़ेगा, वर्ड्स के बीच का। रीआइट्रेट का मैंने पूछा था कौन सा इनमें से सिनोनिम नहीं है। देखो पहला वर्ड है इंजेनिमेट, दूसरा वर्ड है रिजाउंड, तीसरा है डॉडल, चौथा है एको। एको आपने सुना हुआ है, इसको इको बोलते हैं हिंदी मीडियम वाले, इको गूंज को बोलते हैं इको, है ना। इसको इंग्लिश में बोला जाता है एको, पहले तो इसको इको ना बोले, एको, ठीक है। एको और रिसाउंड एक दूसरे के सिनोनिम है। इसका मतलब होता है किसी चीज़ का गूंजना, आपने कुछ बोला वही आवाज़ घूम करके आपके पास आई, इसको बोलते हैं एको या रिसाउंड। ये रिआइट्रेट का सिनोनिम है। रिआइट्रेट का मतलब होता है रिपीट करना। आपने एक गुफा में आवाज़ दी, आपकी आवाज़ आपको आ गई, तो वो रिआइट्रेट हुई, चाहे रिसाउंड हुई चाहे एको हुई, एक ही बात है। तो बी, डी और हमारा ये वाला ओरिजिनल वर्ड जो है सिनोनिम है एक दूसरे के। इन जेमिनेट भी इन्हीं का सिनोनिम है। जेमिनेट मतलब रेपिटेशन, ये मैंने आपको अच्छे से तोड़ के बताया था वर्ड। इनजेमिनेट का मतलब ये होता है रेपिटेशन होना। जैसे एक वर्ड है लेटर, इसमें दो टी आ रहे हैं, इस डबल टी को हम बोलते हैं टी का इंजेमिनेशन, टी का रेपिटेशन, ठीक है ना। तो ये भी रीआइटरेट या रेपिटेशन का सिनोनिम है। डॉडल का मतलब होता है वक्त की बर्बादी। और कैसी बर्बादी? जब आपको पता है वक्त है भी बहुत कम, ऐसे ही पड़े हो, उठ ही नहीं रहे हो सुबह में, पता है ऑफिस जाना है, स्कूल जाना है, पढ़ाई करनी है, लाइब्रेरी जाना है, पड़े हैं बेड में, अपना इंस्टाग्राम चला रहे हैं, है ना। पेपर आया हुआ है, पाँच दिन रह गए, गली में घूम रहे हैं, कुछ पता ही नहीं है पेपर का क्या होने वाला है, पता भी है वक्त कम है लेकिन बर्बादी कर रहे हैं, कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आ रहे, इसी को कहते हैं डॉडल करना। आनाकानी करना, एक्शन में आने के लिए, प्रतिक्रिया देने के लिए, किसी चीज़ में हरकत करने के लिए, है ना, डॉडल। तो डॉडल का कोई मतलब नहीं है, रिआइटरेट, इंजेमिनेट और डॉडल, इससे एको से, रिसाउंड से, सी आपका आंसर है, not a synonym of the word. चलिए मुलाकात होगी, वीडियो पे प्यार बनाए रखें, ज़रूर से शेयर करना। एग्जाम सेंटेड जो है ना कंटेंट लेकर के आ रहा हूँ, पेड कोर्सेज में ऐसा कंटेंट आपको कराते हैं शायद वहाँ भी ना मिले, पूरे मन से ला रहा हूँ, इसलिए पूरे मन से सपोर्ट करना। और फाइनली मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, आज की हमारी वीडियो के स्पॉन्सर है टेस्टबुक डॉट कॉम। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर एग्जाम के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये सत्रह हज़ार मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए और थ्री नाइन्टी नाइन में टू ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें, जब आप बाय करें ना तो Y E T ten coupon code लगा लेना, टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं।